आज आपके लिए बनाने जारी हुँ बहुत ही स्पेसल रेसिपी तो देखते हैं। कई बार हम सब्सक्राइब कि यसे बनाने में चैटनी मूँझे मूर 11-24 वाikum और ये सыш 750 चतनी जारते हैं। आज बनाने में 10 मिरशिपल रहे, crab kiss आपड़ें 같습니다. रख सकते हैं तो देखते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए को फ्रेंट उशकी लिए हमें चाहिए मिर्च तो मैंने यहां 15 से 20 मिर्च ले ली है विर्ची्फ Corn मूमफली, 15-20 मूमफली को कूट लिया है, छिलका निकाल दिया है, थोड़ी सी अजवाइन, लगबग आधा चमच अजवाइन है, एक चोथाई चमच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चोथाई चमच चाट मसाला, आधे नीवू का रस, भुना हुआ जीरा, एक चोथाई चमच और नमक according to taste, बनाना शुरू करते हैं, सबसे पहले हम एक पैन में थोड़ा सा ओईल गर्म होने के लिए रखते हैं, तो यहां मैं लगबग एक से डिर्ड चमच ओईल ले रही हूँ, जैसी ओईल गर्म होगा, इसमें सबसे पहले हम डालेंगे अजवाइन, गैस हमें मीडियम फ्लेम पर ही रखनी है, अब मूफली, अच्छे से थोड़ा सा हमें भूल लेना है, अब हम इसमें डाल देंगे मिर्च, और नमक डाल देंगे तुरंद, मूफली को हमें ज्यादा नहीं भूनना है, क्योंकि मिर्च के साथ मूफली को भूनेंगे, अगर हम मूफली ज्यादा भून देंगे, तो मूफली काली पढ़ जाएगी, इसलिए जरा सा सिर्फ कुछ सेकंड्स के लिए हम मूफली को पहले भूनेंगे, फिर मिर्च के साथ अच्छे से भूनेंगे नमख डालके आप देख सकते हैं कि यह थोड़ा-थोड़ा जो हमारी मिर्च है यह हलकी से हमारी मिर्च जो है वह सिक गई है पक गई आप देख सकते हैं इस तरीके से फिसे हमें लगबाग दो से टीन मिनट पकाना है बहुत ज्यादा नहीं अब हम इसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर चाट मसाला और जीरा पाउडर इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे कश्मिरी लाल मेंच पाउडर मैंच में निसमें थोड़े से कलर के लिए डाला है कि दिखने में तोड़ा और अच्छा दिखनें लगेगा इसलिए मैंने डाला है आप चाहें तो आप शिप कर सकते हैं वैसे तीखा नहीं होता है अब हम गैस बंद कर देंगे और सबसे लाज्ट जो हम डालेंगे नीबू का रस अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो लीजे बनकर तैयार है हमारी मसाला मिर्च मूमफली जिससे बनाने में मुझे टोटल 10 मिट का टाइम लगा है आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं फ्रिज में या अगर आप इसे बाहर रखे तो नीबू करस स्किप कर दीजिए और अगर नीबू करस आप डालते हैं तो आप इसे फ्रिज के अंदर स्टोर करके रख सकते हैं आप इसे बनाईए यह बहुत ही टेस्टी लगती है आप अपने लंच में भी रख सकते हैं डिनर में भी सामिल कर सकते हैं और पूड़ी ये पराथे के साथ रोटी के साथ भी खा सकते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन प्रेस करना ना भूले और मुझे आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते है जायके में तड़का अगली बार फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू